प्यारे बच्चों, चलिए आज हम लोग क्लास तेंथ के साइन्स सब्जेक्ट को साइन्स सब्जेक्ट को NCRT बुक से पढ़ना स्टार्ट करते हैं जैसा कि प्यारे बच्चों, हम लोग साइन्स सब्जेक्ट में पिछले क्लास में हम लोग अपवर्तन को समझ रहे थे कि परकास के अपवर्तन क्या है तो प्यारे बचों हम लोग अपवर्तन का मिनिंग क्या समझते हैं जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में परकास की किरने परवेश करती है तब हम उसको बोलते प्यारे बच्छो अपुवर्तन परकास का अपुवर्तन का प्यारे बच्छो यही definition है कि जब कोई परकास की किरने एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो हम उसको परकास का अपुवर्तन कहते हैं प्यारे बच्चों माध्यम के बारे में भी हम लोग पड़े थे कि इतने तरह का माध्यम होते हैं सगहन वीरल इसके बारे में भी हम लोग बात किये थे वही नहीं प्यारे बच्चों हम लोगों का रह गया था कि आखिर परकास के अपवरतन का उदाहरन का क्या क्या है तो परकास के अपवर्तन का क्या क्या उदाहरन है उसके नीचे एरो देंगे लिखा जाए बोलकर लिखवा रहे हैं क्या क्या है फिर हम समझाएंगे तो सबसे पहले एरो देकर लिखेंगे परकास के अपवर्तन के उदाहरन निमने लिखित है पहला पहला उदाहरन पानी से भरी टैंक की तली उपर उठी हुई परतीत होती है उपर उठी हुई परतीत होती है परतीत का मतलब मालूम पढ़ता है दूसरा लिखेंगे काच के बरतन में रखे पानी में रखे फिर से लिखेगा काच के बरतन में रखे सिधे चड़ सिधे चड़ तेड़ी प्रतीत होती है और तीसरा लिखेंगे थर्ड एक्जामपल हम सभी बात को समझाएंगे तीसरा लिखेंगे कटोरे में पानी डालने पर कटोरे में पानी डालने पर सिका अपने वास्त्विक इस्थिती से सिका वही जो हम लोग खरिदते हैं दुकान पर जाकर तौफिवगर वही सिका अपने वास्त्विक इस्थिती से उपर उठी हुई परतीत होती है उपर उठी हुई परतीत होती है प्यारे बच्चों परकास के अपवरतन का मतलब समझ गया थे लेकिन ये नहीं समझे थे कि परकास के अपवरतन का उदाहरन क्या क्या हो सकता है प्यारे बच्चों परकास के अपवरतन के मुख्यत तीन उदाहरन है पहला ये कि अभी कभी आप इन चीजों को गौर किजिएगा एक्सपेरिमेंट किजिएगा कि जो चापकल होता है या नल होता है उसके नीचे बाल्टी रख देना है अब बाल्टी में आपको पानी भर लेना है अब जब बाल्टी में पानी भर गया उपर तक अब क्या करना है नल को बंद करना है और फिर आपको उपर से देखना है उस पानी में तो आपको पता चलेगा कि उसका जो पेंदी है वो उठा हुआ जैसा प्रतित होता है मालूम पड़ता है लेकिन वास्तों में मॉत तली ही है लेकिन तली अपने वास्तिवी कस्थान से उठा हुआ परतित होता है आप कभी गौर कि यह एक अच्छा एक्स्पेरिमेंट है इसको आप घर पे भी यूज कर सकते हैं एक बाल्टी में एक टैंक में पानी को भर दिजेगा फिर उसको उपर से जाकर देखिएगा तो पता चलेगा कि तल्ली जो है न वह मूड़ा हुआ है उपर की तरफ जैसे मान लिया मेरा हाथ अ मूड़ा हुआ है यानि कि ऊपर ऐसे ऐसे मूड़ जाता है ऐसा मालूम पड़ता है फिर एक और हम लोग एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं करना क्या है उसी बाल्टी में या एक गिलास में या फिर बड़ा जग में पानी भर देना है और ऐसा पेन चाहे सीधा छड़ आपको उ के जड़ कोडालेंगे तो आपको दिखेगा कि मूडा हुआ हिसा उडालेंगे या फिर काच से बने बर्तन में रखा हुआ जब सिधा वस्तु जैसे चड शिधा , या फिर पेन हम इनुडा हुआ प्रतित फ़ता है कि लगेगा कि वो जो सिधा छड़े ना उम्मूड रहा है और तीसरा सबसे अच्छा बात कि एक कटोरा में लिजी कटोरा लिजे या फिर वही लोटा लिजे या फिर कोई भी पदार्थ लिजे जिसमें पानी हम लोग रख सकते हैं फिर क्या करना है उसमें सीका डालना है और यह आप तिनों एक्सपेरिमेंट आप करिएगा तो इसमें क्या करना है सीका डालना है पानी भर देना है और पानी में एक सीका को डालना है तो पता चलेगा कि सीका जो है उपर उठा हुआ जैसा मालूम पढ़ रहा है यानि सीका ज परकास के नहीं, सिर्फ और सिर्फ अपवर्तनांग के बारे में ये दिखिए अपवर्तन अलग है पैरे बच्चों और अपवर्तनांग अलग है अपवर्तनांग ये टॉपिक दिजेगा, इसको वीवी आई कर दिजेगा आता है अपवर्तनांग से आप क्या समझते हैं तो सबसे पहले अब हम लोग सीखेंगे कि अपवर्तनांग क्या होता है उसके नीचे फरस्ट एरो देंगे लिखा जाए अपवर्तनांग के नीचे फिर हम लोग बातों को समझेंगे कि अपवर्तनांग क्या है अपवर्तनां के नीचे एरो देकर लिखेंगे वायू में परकास की चाल और माध्यम में परकास के चाल के अनुपात को अपवर्तनांग कहा जाता है यानि कि अपवर्तनांग किसको कहते हैं तो जो बात अभी फर्ष्ट एरो में डाल कर लिखें उसके नीचे लिख लिजेगा अपवर्तनांग का फर्मुला अपवर्तनांग बराबर अपवर्तनांग बराबर वायू में प्रकास की चाल बटा माध्यम में प्रकास की चाल ठीक है अब अपवर्तनांग का फर्मूला क्या है पैरे बच्चों तो वायू में प्रकास की चाल बटा माध्यम में प्रकास की चाल W.U. में जो परकास की चाल है उसको हम लोग C से सुचित करते हैं और माध्यम में कोई परकास के चाल है उसको B से सुचित करते है और अपुवर्तनांको प्यारे बच्चों A.N. से सुचित किया जाता है तो इसलिए लिखेंगे A.N. बराबर C बटा B यानि कि पैरे बच्चों एन का मतलब हुआ अपवर्तनांक और सी का मतलब हुआ है वायू में परकास की चाल और बटा में भी का मतलब हुआ माध्या में परकास की चाल पहरे बचों आपको तो पता होना चाहिए कि परकास की चाल वायू में कितना होता है तीन लाग किलो मिटर पर सेकेंड होता है या फिर 3 इंटू 10 के पावर 8 मिटर पर सेकेंड बोलता है तो ये जो फर्स्ट एरो दिये उसके नीचे ये फर्मूला को लिख लेना है फिर इसको दिखा देना है कि इसको एन से सुचित करते हैं इसको सी से सुचित करते हैं इसको भी से सुचित करते हैं इसलिए एन बराबर सी बटा भी फिर उसके नीचे एरो देंगे उसके नीचे अपवर्तनांग के सेकेंड एरो लिखेगा अपवर्तनांग को प्राय एन से सुजित किया जाता है फिर उसके नीचे एरो देंगे उसके नीचे लिखेगा वाइू में परकास कि चाल अठार्त सी कामान 3 x 10 के पावर 8 मिटर पर सकेंड होता है क्या लिखेंगे उसके next arrow में लिखेंगा वायू में परकास की चाल अथार्थ इसी को C से सुचित करते हैं तो अथार्थ C का मान 3 into 10 के पावर 8 meter per second होता है चलिए प्यारे बच्चों अब जला हम लोग अपवर्तनांग को सीखते हैं कि अपवर्तनांग क्या है बहुत ही सिंपल है सबसे पहले वायू में परकास की चाल और बटा इसी को बटा को बोलते हैं अनुपाद क्या बोलते हैं इसको अनुपाद बोल जाता है तो वायू में जो परकास की चाल होगी और माध्यम में परकास की चाल जो होगी उसको अगर डिभाइड किया जाए तो डिभाइड करने से प्यार बच्चो क्या मिलता है अपवर्तनांक मिलता है या फिर यू बोले तो वायू में परकास के चाल और माध्यम में परकास के चाल कि अनुपात को हम लोग अपुवर्तनांग कहते हैं और अपुवर्तनांग को किस से सुचित किया जाता है N से वायू में परकास की चाल कितनी होती है वायू में परकास की चाल को किस से सुचित करते है C से और माध्यम में परकास की चाल को किस से सुचित करते हैं भी से प्यारे बच्चों अब ये आपको समझ में नहीं आ रहोगा किसर क्या होता है माध्यम में और परकास की चाल वायू में ये सब क्या है तो सबसे पहले आपको समझना चाहिए कि किस को किस से सुचित करते हैं तो माध्या में परकास की चाल को V से सुचित करते हैं वायू में परकास की चाल को C से सुचित करते हैं और अपवर्तनांग को N से सुचित किया जाता है तो इस तरीके से जो फर्मुला बना N बराबर C बटा B और याद रखिए कि वायू में परकास की चाल का मतलब C का मान कितना होता है हमेशा फिक्स रखना है कि C का मान यानि कि परकास के चाल का मान कितना होता है 3 गूने 10 के पावर 8 मिटर पर सेकेंड प्यारे बच्चों इसको याद कर लेंगे ठीक है कि वायू में परकास की चाल कितना होता है तो 3 गूने 10 के पावर 8 मिटर पर सेकेंड ये किस का मान होता है हमेशा C का मान अब ज़रा अपवर्तनां का मतलब समझते हैं कि अपवर्तनां क्या है सबसे पहले प्यारे बच्चों हम लोगों को अपवर्तनां का मान निकालना है ठीक है तो अपवर्तनां का मतलब क्या हुआ कि C में जब भी से भाग देंगे तब न निकलेगा एन का मान तो अब हम लोग माध्यम में परकास की चाल को समझते हैं कि माध्यम में परकास की चाल क्या होता है? ये तो उपर वाला तो भेलो फिक्स होता है, यानि उपर जो C का मान है, ये बिल्कुल फिक्स है, कितना? तो 3 गुने 10 के पावर 8, ठीक है, उपर मान जो है फिक्स है, और नीचे में कितना रखना है मान? तो नीचे में, देखे, माध्यम लिखा हुआ है, और माध्यम कुछ भी हो सकता है, प्यारे बचो, यानि कि जो परकास हम लोगों को देना है, उसका माध्यम, आप हो सकता है कि परकास को जल से होकर गुजार रहे हैं, हो सकता है कि आप हीरा से होकर गुजार रहे हैं हो सकता है कि आप अलकोहल से होकर गुजार रहे हैं अलकोहल मने दारू अलकोहल हो सकता है कि कीरोसीन तेल से होकर गुजार रहे हैं यानि कि ये माध्यम का मतलब कुछ भी हो सकता है प्यारे बच्चों समझना रहे हैं तो इस माध्यम का मतलब होता है कि आप जहां पर किसी light को गुजार रहे हैं जैसे मान लिया कि आप सीशा से होकर गुजार रहे हैं, काच से ठिक है, तो ऐसा हम एक example के तरफे लेते हैं एक example के तरफे हम लेते हैं जैसे कि यहां पर example है पैर बच्चो जैसे मान लिया कि एक तॉर्च से हम लाइट को निकालते हैं ठीक है एक तॉर्च से लाइट को निकालते हैं हम लोग जो है जल से इसको पास करा रहे हैं यानि कि तॉर्च जो जला है हम लोग यहां पर ओर तॉर्च का जो रॉसनी है किसको क्रॉस कर रहे है जल से जल में जैसे ही ये रोसनी पहुंचा तो जल में उसका स्पीड हो गया दू मीटर पर सेकेंड समझ में रहे है जल में कितना स्पीड हो गया दू मीटर पर सेकेंड तब अगर कोई बोलेगा कि अब हमें अपवर्तनांग का मान निकालो तब हमें अपवर्तनांग का मान कैसे निकालते, उपर तो C बटा भी होता है, यानि कि C के मान fix, C के मान कितना, तो 3 गुने 10 के पावर आत, लेकिन अब जल में जो रौसनी जा रहा है, तो जल में उसका चाल कितना है, दू, उसको दू से डिभाइड करेंगे, और प्यारे बचों जो आएगा, उ हो जाएगा हम लो अपवरतनांक मिलेगा, यानि कि वायू में परकास की चाल उपर ओला fix है, कहीं का भी निकालना होगा अपवरतनांक, एक पेन का निकालना होगा, एक कागज का निकालना होगा, जल का निकालना होगा, अलकोहल का निकालना होगा, किरोसीन का निकालना होगा, किसी का भी हमे हम जो है अपवरतनांक निकाल सकते हैं प्यारे बच्चों लेकिन कब जब उस माध्यम में हमको परकास की चाल पता होना चाहिए कि जल में जो है परकास कितना तेजी से चलता है यह आपको पता होना चाहिए जब यही पता नहीं है तब आप वह पुरतनांग नहीं निकाल सकते हैं तो यह इसलिए फर्मुला हुआ हलांकि उपर तो अगदम फिक्स होना चाहिए कि उपर एकदम सी का मान पूट कर देना है कि लेकिन नीचे क्या नीचे वही माध्यम को लेना है जिसमें आप परकास को पास करा रहे हैं परकास को एलकोहल से गुजार रहे हैं या परकास लाइट दे रहे हैं हीरा में तो हीरा में केतना तेजी सर परकास की चाल हुआ उसको से डिभाइड कर देंगे तो जो आएगा अपवर्तनांग हो गया, यानि कि प्यारे बचों, अपवर्तनांग का सिधा सिधा आप definition याद रखेगा, बहुत simple definition है, वायू में परकास की चाल, कॉमा, माध्यम में परकास की चाल, के अनुपात को अपवर्तनांग कहा जाता है, चलिए, अब हम लोग लिखेंगे, कुछ प प्यारे बचों, पदार्थ, एक तरफ क्या लिखेगा, पदार्थ, ठीक है, और एक तरफ लिखेगा, उसका अपवर्तनांग, क्या लिखेगा, उसका अपवर्तनांग, यानि कि कुछ जरूरी चीज है, जिसको हम लोगों को याद रखना होगा, ठीक है, यानि कि कौन से प पॉआ पॉआंट जीरो जीरो तीन फिर दूसरा नमबर पे है बर्फ इसका होता है प्यारे बच्छों I1.31 यह अपॉर्थनांख है यानि कि बरफ वाला का निकालने के लिए उसको भाग दे कर इतना आया है क्योंकि अपॉर्थनांख अपॉर्थनांख मने इनके मान ठीक है फिर उसके बाद आता है जल का नंबर जल तो याद रखिएगा जल का अपवर्तनां कितना होता है 1.33 फिर अगर एलकोहल का बात किया जाए तो यहां होता है 1.36 उसके आगे नोट करते चलिए फिर होता है किरोशिन किरोशिन का तेल यानि की मिटी तेल ठीक है मिटी तेल का होता है 1.44 फिर आगे लिखिएगा सीसा यानि की काच इसी को सीसा भी बोलते हैं तो सीसा ब्रेकेट में लिख लिए सीसा का होता है प्यारे बच्छों 1.46 फिर उसके नीचे लिखिएगा तारपिन तेल तारपिन तेल का मतलब वही तेल जो हम लोग का वाड़ी वाड़ी दर्वाजा और वाजा को प्रेंट करने के लिए नहीं उसमें मिलाते हैं तारपिन के तेल वही तारपिन तेल है उसका होता प्यारबचो 1.47 ठीक है और फिर आता है बेंजीन बेंजीन और प्यारे बेंजीन का फर्मूला ह होता है C6H6 याद रख लिएगा जैसे जल का कैसे फर्मूला होता है यहां पर H2O होता है ना वैसे ही बेंजीन एगो लोग पढ़ेंगे अभी तो हम लोग फिजिक्स न पढ़ रहें परकास के परावर्तन और अपूवर्तन उसी तरह से हम लोग कैमेस्ट्री के पार्ट में बेंजीन के बारे में सिखेंगे तो बेंजीन का फर्मूला क्या होता है प्यार बचों C6H6 इसका जो होता है 1.50 फिर आता है हीरा का नंबर और इसका होता है 2.42 प्यार बचों यह आप देखपा रहोंगे सब का एक टेबल बना लेना है अपने कोपी में एक तरफ लिखना है पदार्थ और एक है उसका अपवर्तनांग यानि कि भाग देने पर हमें प्राप्त हुआ है मान उसी को नपवर्तन कहते हैं तो वायू के लिए आप वर्तनांग कितना होता है बर्फ के लिए कितना होता है जल के लिए कितना होता है यह कुछ इंपोटेंट है और इसको आपको याद रखना चाहिए लेकिन यह सब में प्यारे बचों सबसे इंपोटेंट होता है हीरा बिल्कुल आप हीरा का अपवर्तनांक याद रखेगा हीरा का अपवर्तनांक पूछता है बोड एक्जाम में कि कितना होता है 2.42 याद रखेगा और सबसे ज्यादा भी होता है अगर सवाल आएगा कि कौन सा ऐसा पदार्थ है कौन सा ऐसा पदार्थ है जिसका सबसे ज्यादा अपवर्तनांग होता है तो हीरा का सबसे ज़्यादा और सबसे कम अपवर्तनांग इसका वायू का इसलिए प्यारे बचो वायू में ही हम लोग डिभाइड करते हैं क्यों क्योंकि इसका सबसे कम अपवर्तनांग होता है ठीक है तो आप यहाँ याद रखिएगा सबसे important यह है तो इसको कर लिजे भी भी आई इवला पूछता है कि हीरा का अपवर्तनांग कितना होता है अगर आप सबका value याद कर लेते हैं तो और अच्छी बात है अगर सबका नहीं याद कर पाते हैं तो प्यारे बचो हीरा तो आपको याद करना ही पड़ेगा यह हीरा का अपवर्तनांग 2.42 होता है ठीक है तो यह तो important हो गया अब जरा एक चीज और बात लिख लिए जाए note में करके तो note में कुछ important point है तो उसके नीचे यह जो table बनाईएगा उसके नीचे लिखेगा note का पहला point लिखेगा वायू का सबसे कम अपवर्तनांग होता है होता है और note का दूसरा point में लिखेंगे हीरा का सबसे अधिक अपवर्तनांग होता है तो प्यारे बैचोँ आपको जो है note में करके क्या लिखे हैं पहला में कि वायू का सबसे कम होता है अपवर्तनांग और दूसरा में लिखे है हम लोग कि हीरा का सबसे ज़यादा अफवरतनांग होता है तो ये बात आपको याद रखना चाहिए और आप इस टैबल में देख भी रहोंगे कि सबसे कम है किसका वायू का और सबसे ज़यादा किसका है हीरा का तो ये हम लोग अपवर्तनांग के बारे में पढ़ रहे थें और अपवर्तनांग के बारे में आपको चीजें याद भी रहने चाहिए चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं और फिर NCRT के बुक पर थोड़ा सा ध्यान दें तो उसके बाद हम लोग को जैसा की पीछे पढ़ते हैं हम लोग की बीच में प्रशन मिलता है तो ऐसा ही प्यारे बच्चों अब हम लोग को प्रशन मिल चुका है तो क्यों न इस प्रश्ण को हम लोग हल करी ले तो चलिए इस प्रश्ण में पहला question क्या है जरा उसको हम लोग पढ़ते हैं चुकि हम यहां बोलते हैं question पहरे बचों इसलिए ताकि हो सकता है कितने student के पास book न हो अगर आपके पास book है तो आप book से question लिख लिजे और जब हम उसका answer बोले जब उसका हम समझाएं तो आप उसको प्लिज समझ लिजे और इसका answer में answer को अच्छे तरीके से लिख कर आप एक notes को त्यार रखिए क्योंकि जब हम लोग की lockdown खुलेगी तो हम लोग आराम से test series ही start कर देंगे ठीक है तो आप जरूर से जरूर notes बनाईए और उसको याद कीजिए उसको पढ़ने का प्रयास कीजिए बारी-बारी से चीजों को practice कीजिए तो चलिए पहला question लिखते है वायू में गमन करती परकास की एक किरन जल में तिर्ची परवेश करती है पुणविरम क्या परकास किरन अभिलंब की ओर जुकेगी अथवा अभिलंब से दूर होगी अथवा अभिलंब से दूर हटेगी देखे प्यार बचो कोशन समझे प्यार बचो क्या बोल रहा था कोशन बोल रहा है कि इधर हवा है हवा का मतलब वीरल माध्याम है ठीक है और विरल माध्यम से परकास आ रहा है किधर जल की ओर यानि कि यहां जल है और यह जल और हवा में कोण विरल कोण सगन तो इधर विरल माध्यम क्यों? क्यों क्यों कि यहां पर वायू है और यहां पर जल यानि किया हो गया शगन माध्यम घख है तो अब बोल रहा है कि वीरल से सगन माध्यम की और परकास आता है तो हम लोग क्या सीखें है कि अभी लंब की allowing कi और मुड़ेगा तो प्यारे बैचों हम कल इसको बहुत इंपोटेंट पॉइंट करके समझाये थे और देखिए हम लोग का इंसी अर्टिकोहशन में एक पूछ भी दिया कि एक टॉर्च का परकास का किरन है वो कहां से कहां जा रहा है तो वायू से जल के तरफ रोस्नी जा रहा है तो वायू का मतलब को जी वीरल और जल का मतलब को जी सगहन तो आप यह याद रखिए कि चुकि वीरल से सगहन की ओर तो आर लंब की और मुड़ती है परकास की केरन चोंकि हम जानते हैं इसलिए आंसर यहां पे क्या होगा ières बिलम्ब की और मुड़ेगी समझा है कोसिसों क्या क्या बोल रहे कोसिन यहीं बोल रहे कि एक परकास की किरन वायू से जल की तरफ जा रही है तो अभिलंब की ओर मुड़ेगी कि अभिलंब से दूर हटेगी तो चलिए इस question का answer दिख लिया जाए आंसर लिखेंगे वायू में गमन करती परकास की एक किरन वायू में गमन करती परकास की एक किरन जल में तिर्ची परवेस करती है तो जल में तिर्ची परवेस करती है तो परकास की रन अभिलंब की ओर जूकेगी क्योंकि वायू वीरल माध्यम है तथा वायू वीरल माध्यम है तथा जल सघन माध्यम है जल सघन माध्यम है और और हम जानते हैं कि जब कोई परकास की रन वीरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर गमन करती है तो अब यह फिगर नहीं बनाना है हम फिगर समझा रहे थे कि कौन किसमें जा रहा है कोईशन क्या बोल रहा था उसका हम लोग आंसर भी कर लिए चलिए अब अगले कोईशन की तरह बढ़ते हैं कोईशन नूमबर टू कोईशन नूमबर टू लिखा जाए प्रकास प्रकास कॉमा वायू से प्रकास कॉमा वायू से वन पॉइंट फाइफ जीरो अपवर्तनांग की काच की प्लेट में प्रवेश करता है काच में प्रकास की चाल कितनी है यदि निर्वात में प्रकास की चाल थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर पर सेकेंड है प्यारे बचो ये एक नुमेरिकल प्रोबलम है जो दूसरा आप कोईशन लिखे हैं हम जो बोलें या फिर आपके बुग में है तो उसमें कोईशन एक नुमेरिकल प्रोबलम है इसको सॉलूशन करने के लिए आप जरा ध्यान दिये सवाल पढ़िए तो सवाल में लिखा है कि 1.50 अपवर्तनांक लिखा हुआ है न तो यहां पे लिखेगा कि दिया है क्या-क्या सवाल में दिया है भई तो अपवर्तनांक बोला तो अपवर्तनां को तो N से सुचित करते हैं और N का भेलू दे दिया 1.50 ठीक है और फिर बोला कि परकास की चाल कितनी होगी काच में क्योंकि सवाल साफ साफ लिखा है कि काच में परकास की चाल कितनी होगी तो काच एक माध्यम है तो वहाँ पर भी कामान निकालना है कब जब निर्वात में परकास की चाल दिया है यानि कि C कामान दे दिया 3.10 के पावर 8 मिटर पर सकें तो प्यारे बच्चों हम लोग अपवर्तनां का फर्मुला जानते हैं न 1.50 और C कामान कितना होता है तो 3.10 के पावर 8 बटा भी का भेलू निकालना है तो भी का भेलू छोड़ देंगे अब हम लोग जानते हैं कि नीचे वाला भी उपर जाएगा तो 1.50 नीचे आ जाएगा तो भी बराबर 3.10 के पावर 8 बटा में 1.50 और इससे ये दो बार में कटेगा इसलिए पैरे बच्चों भी का भेलू हो जाएगा 2.10 के पावर 8 मिटर पर सके यानि सवाल में कुछ नहीं तो N का भेलू दिया था दूसरा सवाल में B का भेलू निकालना था और C का भेलू तो होता ही है जैसा कि अभी हम लोग पढ़े बुक से बुक में पढ़े C का भेलू यानि कि परकास की चाल होता है 3 गुने 10 के पावर 8 मिटर पर सके तो इस तरीके से इसका सॉलूशन कर लेंगे चलि अगले कोश्चन की तरह बढ़ते हैं कोश्चन नमबर तीसरा तीसरा कोश्चन लिखा जाए बोल रहे हैं सार्नी 10.3 से ये कोश्चन है अधिक्तम परकासिक घनत्व के माध्यम को ग्यात कीजिए पुन विराम निवन्तम परकासिक घनत्व के माध्यम को भी ग्यात कीजिए पुन विराम निवन्तम परकासिक घनत्व के माध्यम को भी ग्यात कीजिए चलिए ये कोश्चन पुरा हो गया प्यारे बच्चों तीसरा कोश्चन क्या बोल रहे था जरह इसको समझे प्यारे बच्चों जो हम लोग का NCRT किताब है उसमें से अभी हम लोग लिखे ना एक तरफ पदार्थ लिखें एक तरफ अपवर्तनांक लिखें लिखें ना कि वायू का कितना होता है जल का कितना होता है बर्फ का कितना होता है है तारपीन तिल का कितना होता है तो यह जो हम लोग सार्णी बना है वह आपको NCRT के 10.3 सार्णी में मिलेगा सवाल समझना रहा है तो वही बोल रहा है कि आप 10.3 वाला सार्णी देखिए ठीक है और देखकर बताइए कि सबसे अधिक्तम परकासिक घनत्व कौन है और सबसे कम परकासिक घनत्व कौन है तो सबसे अधिक कौन है और सबसे परकासिक घनत्व सबसे ज़्यादा किसका है और सबसे कम किसका है तो परकासिक घनत्व माध्यम को ग्याद करना है देखिए परकासिक घनत्व माध्यम इसको ग्याद करना है तो दो किये परकासिक घनत्व माध्यम क्या होता है इसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा ये चीज़ समझना पड़ेगा कि अपवर्तनांक तो समझ रहे हैं अपवरतनांग में अगर बोला जाएगा कि अपवरतनांग किसका कम होता है तो अपवरतनांग जो है वायू का सबसे कम होता है अभी पढ़ें चाहे आप NCRT के 10 दसमलो 3 सारनी वाला भी देख सकते हैं क्योंकि सवाल खुद बोल रहा है कि 10.3 सारनी आप देखिए और वहां से देख करके और आप बताइए कि किसका परकासिक घनत वा माधियम सबसे ज़्यादा है और किसका सबसे कम है तो हम लोग जानते हैं ना कि जो टेबल है उसमें सबसे ज़्यादा किसका है तो सबसे ज़् है वो हीरा का है और सबसे कम किसका है वायू का है इसका लिख देंगे आंसर में कि हीरे का अपवर्तनांग सबसे ज़्यादा है तथा वायू का अपवर्तनांग सबसे कम है या फिर यह लिख सकते हैं कि परकासिक घनत्व सबसे ज़्यादा है हीरा का या फिर परकासिक घनत तो सबसे कम है वायू का, यानि कि आप 10,3 में देखिएगा, तो सबसे कम है उपर वायू का, और आप देखिएगा, तो सबसे नीचे हीरा है, तो उसका होता है, सबसे ज़्यादा 2,42, हूं तो इसका आंसर लिखेंगे कि हीरे का अप वर्द्रांग सबसे जाधा अथार्थ 2.42 है जबकि जबकि वाईू का अप वर्त्रांग सबसे कपम अथार्थ 1.003 है वाईू का कितना होता है तो वन 0.003 तो इस तरीके से प्यारे बच्रों हम लोगों का 3 question complete हो गया ये चुकी सार्णी को देख कर बताना था कि किसका ज्यादा है किसका कम है चलिह आईए अगले question की तरह बढ़ता है question No 4 question No 4 पहले question लिख लिजिए question क्या बोल रहे आपको आपको किरोसीन, तारपिन का तेल तथा जल दिया गया है इनमे से किसमे परकास सबसे अधिक त्यूर गती से चलता है इनमे से किसमे परकास सबसे अधिक त्यूर गती से चलता है पुण विराम, सारनी 10.3 में दिये गए आकड़ा का उपयोग कीजिए प्यारे बचों फिर से सवाल क्या बोल रहा है, इस कोशन में देखिए एक तरफ आपको किरोसीन दिया है फिर आपको क्या दिया? तारपीन का तेल दिया, ठीक है? फिर जल दिया, यानि कि तीन को चीज दिया हुआ है और ये सारनी कितना में दिया? 10.3 में दिया अब ये तीनों का आकड़ा को देखकर आपको ये बताना है कि किसमें परकास की चाल सबसे ज़्यादा होगा? लखिए परकास की चाल किसमें सबसे ज़्यादा होगा? सबसे तिवर, सबसे तिवर का मतलब सबसे ज़्यादा, ठीक है? तो परकास की चाल सबसे तिवर किसमें होगा? तो इसका उत्तर लिखने के लिए आप ऐसे लिखिएगा कि सारनी सारनी 10.3 से, आप सारनी 10.3 से सबका आंकड़ा तयार कर लिजे तो यहां उपर लिख दिजिए खहाए यहां पदार्थ और यहां पे अपवर्त नांग ने के तो की रसीन का कितना बताये थे? तो की रसीन का पता था? हम लोगका 1.44 फिर किसका बोल रहाँ था सवाल? तार पीं का तो आप टेबल बना दिजेगा आंसर जब लिखिएगा तो यहीं लिखिएगा कि सारनी 10,10 मलो 3 से और उसके नीचे टेबल बना दिजेगा एक तरफ सारनी बना दिजेगा पदार्थ का अपवर्तनां का इसमें पूरा का नहीं बनाना है उसी का बनाना है जिसमें सवाल बोल रहा था तो किरोशन हो गया तार्फिन तो तारफिन का स्टेल का कितना होता है प्यारे बच्छों 1.427 कि पीर आता है जल का तुढ भी दिया है तो जल का देख रहे हैं one point कितना होता है? three three यहां पे देख पा रहोंगे कि जल का अपवर्तनांग क्या है सबसे कम है तो जल का अपवर्तनांग जब सबसे कम है तो जहां पे जिसका अपवर्तनांग कम होता है उसी में परकास की चाल सबसे अधिक होती है तो यी बात आप नोट करके यहाँ पे भी आप लिख सकते हैं कि चुकी जिस पदार्थ का अपवर्तनांग सबसे कम होता है उसी पदार्थ का परकास की चाल तिवर होती है यह नोट में यहाँ भी लिख सकते हैं फिर उसके निचे लिखेगा अतह यहाँ जल का अपवर्तनांग सबसे कम है देख रहे हैं जल का सबसे कम है तो बोल रहा था कि तीनों में परकास सबसे ज्यादा तेजी से किस में चलेगा तो सबसे ज्यादा तेजी से चलेगा जल में क्यों क्योंकि इसका अपवर्तनांग सबसे कम है तो आप याद रखिएगा कि जिसका अपवर्तनांग जो है कम र कम है इसलिए इसलिए किरोसीन कोमा तारपिन का तेल तथा जल में इन तिनों में किरोसीन तारपिन तेल जल में इन जल में परकास का चाल तिव्र होगा जल में परकास का चाल तिव्र होगा चलिए तो यह चौथा कोश्चन था चलिए आगे कोश्चन की तरह बढ़ते हैं कोश्चन नमबर पांचवां यह बच्चों यह कोश्चन लास्ट है प्रस्न का तो पांचवां कोश्चन लिखा जाए पाचवा कोशन है हीरे का अपवर्तनांग लिखिए कोशन हीरे का अपवर्तनांग 2.42 है यह और यह कोशन बहुत भी विए इंपोटेंट है हीरे का पुरतनांग 2.42 है इस कथन का क्या अभिप्राय है यानि कि हीरा क्या पुरतनांग कितना होता है 2.42 तो इसका अभिप्राय बताना है कि इसका कहने का मतलब क्या है तो इसका आंसर दिखेंगे हीरे का पुरतनांग 2.42 है पुन्विराम इस कथन का अभिप्राय यह है कि वायू में परकास की चाल तथा हीरे में परकास के चाल का अनुपाद दो दस्मलों चारदू है कि यह इख दो दस्मलों चारदू है देखे बोल गया रहा था प्यार बच्चों की ही रा का अपवरतनां्ग निकाल रहे हैं तो जिसका अपवर्तनांग निकालते हैं, उसी से न भाग देते हैं, क्योंकि N का फर्मूला क्या होता है, C बटा भी, तो बोला जा रहा था कि हीरा के अपवर्तनांग 2.42 है, इसका क्या अभिप्राय है, तो प्यारे बचों, इसका यही अभिप्राय है, कि परकास की चाल में, वायू में परकास की चाल में, और हीरा वाला में परकास के चाल कानू बात कितना होना चाहिए, 2.42, तो इसमें कुछ बार पूछ चुका है कोशन बोर्ड एक्जाम में कि हीरे का जो अपवर्तनांग है वो 2.42 है इसका क्या अभिप्राय है तो आप यहीं लिखेंगे कि इसका यहाभिप्राय है कि वायू में परकास की चाल और हीरा में परकास का चाल का अनुपात जो है 2.42 है तो इस तरीके से प्यार बैचो आज हम लोग कोशन को भी पढ़े अपवर्तनांग को भी पढ़े तो आज की क्लास को यहीं तक समाप्त करते हैं फिर अगले क्लास में आगी की टापिक्स को हम लोग पढ़ेंगी तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद